नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपकी इस चैनल पर मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आप देख सकते हैं कि यह एक फ्री वाला एम्पेक टू रिसीवर है, जिस पर पावर डेड का फॉल्ट है। मैं आपको इसे ऑन करके भी दिखाता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे पावर दे दिया है, लेकिन इस पर कुछ भी नहीं आ रहा है, मतलब कि यह चालू नहीं हो रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है, इस मदरबोर्ड के कारण भी हो सकता है और इस पावर सप्लाई के कारण भी हो सकता है, और कभी-कभार इस ऑडियो किट के कारण भी होता है, लेकिन ऐसा फॉल्ट बहुत ही कम देखने को मिलता है। लेकिन अधिकतर यह फॉल्ट जो है इस मदरबोर्ड के कारण या फिर आपके पावर सप्लाई के ख़राब होने के कारण देखने को मिलता है। अगर दोस्तों आपके पास मल्टीमीटर नहीं है तो आप किस प्रकार से मिनटों में पता कर सकते हैं कि यह जो खराबी है पावर सप्लाई के कारण है या फिर इस मदरबोर्ड के कारण है। तो दोस्तों आपको मैं एक सिंपल सा तरीका बताने वाला हूं जिससे कि आप चेक कर सकते हैं। तो आपको दोस्तों एक 3.7 वोल्ट की बैटरी लेनी है और आपको दो वायर वाला एक जैक लेना होगा और इसके दोनों पॉइंट पर नेगेटिव और पॉजिटिव पॉइंट पर इसका एक एक वायर आपको इस प्रकार से सोल्डिंग कर देना है। मैं इसे बाहर कर देता हूँ। अब दोस्तों आपको ये जो आपने कनेक्शन किया हुआ है, ध्यान से आपको देख लेना है कि आपने प्लस वाला वायर कहाँ जोड़ा हुआ है और इसका माइनस वाला वायर कहाँ जोड़ा हुआ है, क्योंकि अब आपको इस बैटरी से इसे पावर देना होगा। तो इसका दोस्तों जो पॉजिटिव वाला वायर है, तो मैंने इसका ये जो लाल वाला वायर है मैंने इसका निगेटिव में जोड़ा हुआ है और इसका जो वाइट वाला वायर है तो दोस्तों मैंने इसे पॉजिटिव वाले पॉइंट पर जोड़ा हुआ है। तो अब दोस्तों हम इसे इस प्रकार से लगाएंगे, इस प्रकार से इसे इस मदरबोर्ड पर लगाएंगे। आपको उल्टा नहीं लगाना है, याद रखिएगा, इससे आपका मदरबोर्ड ख़राब हो सकता है। तो अब आपको क्या करना होगा, तो अब दोस्तों आपको इसे इस प्रकार से पावर सप्लाई का जो सॉकेट है आपको निकाल देना है और इसके इधर से फर्स्ट वाले पिन में बैटरी का या जो आपका 3.7 वोल्ट सप्लाई है उसे आपको यहाँ देना है और सेकंड वाला आपको ग्राउंड देना है। अब दोस्तों मैं इसे यहाँ जोड़ूंगा। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इसे जैसे ही इस बैटरी के माध्यम से पावर दिया तो आप देख सकते हैं कि डिस्प्ले हमारा आ चुका है। इसका मतलब कि खराबी जो है इस पावर सप्लाई में है और मदरबोर्ड हमारा बिल्कुल सही है। अब आप एक नया पावर सप्लाई अगर लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं। आपका कंफर्म हो चुका है कि आपका जो खराबी है तो पावर सप्लाई के कारण है। और दोस्तों मैं बात करूं कि ये जो पावर डेड का फॉल्ट है तो इस पावर सप्लाई में कहाँ से अधिकतर आपको देखने को मिलता है।
और एक बार दोस्तों मैं इसे इस पावर सप्लाई से कनेक्शन करता हूँ और दोबारा से मैं इसे आपको एक बार चालू करके दिखाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं कि इस पर सेम प्रॉब्लम है और ये जो प्रॉब्लम है तो आप देख सकते हैं कि पावर सप्लाई पर यहाँ जो डायोड लगा होता है, अधिकतर यह डायोड शॉर्ट हो जाते हैं, इसके कारण आपको यह फॉल्ट देखने को मिलता है। जो 12 वोल्ट वाला डायोड है और 24 वोल्ट वाला डायोड है, वह अधिकतर शॉर्ट हो जाता है। तो आपको इसे कट करके देखना है। तो दोस्तों मैं इसे कट करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने इस डायोड को ऊपर से ही कट कर दिया है, 12 वोल्ट वाला डायोड। और आप देख सकते हैं कि डायोड को कट करते ही इस पर सप्लाई पावर आ चुका है। तो ये जो फॉल्ट था तो इस पावर सप्लाई के कारण था, जो कि इस 12 वोल्ट वाले डायोड के शॉर्टिंग के कारण था, जो कि सही हो चुका है। लेकिन अब दोस्तों हमें इसका जो डायोड है चेंज करना होगा। अगर हम इसे चेंज नहीं करेंगे तो हमारा सिग्नल रिसीव नहीं होगा। इस प्रकार से आप पावर डेड के फॉल्ट को एक 3.7 वोल्ट की बैटरी की सहायता से भी बिना मल्टीमीटर के चेक कर सकते हैं कि खराबी आपका इस मदरबोर्ड से या फिर पावर सप्लाई से है। अगर दोस्तों यह जानकारी आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। नमस्कार।